प्रदेश में लोकसभा चुनाव के पहले चरण में कम वोटिंग प्रतिशत के बीच पार्टी एक दूसरे के नफा नुकसान का आकलन कर रही है, लेकिन इसी को देखते हुए दूसरे चरण में मतदाताओं में जोश भरने और अपने पक्ष में माहौल बनाने में दोनों ही पार्टियां कोई कसर नहीं छोड़ रही। इसी क्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह सहित अनेक भाजपा के केंद्रीय नेता राजस्थान में लगातार रोड शो और जनसभाएं कर रहे हैं और भाजपा दूसरे चरण के अपने पक्ष में मतदान फीसदी को बढ़ाने के लिए बॉलीवुड अभिनेता और अभिनेत्रियों से लगातार प्रदेश के दौरे और रोड शो और जनसभाएं करवा रही है। इस क्रम में भाजपा बॉलीवुड अभिनेत्री और राजनीतिक बयानबाजी को लेकर हमेशा से चर्चा में रहने वाली कंगना रनौत को मैदान में उतार रही है। kangana ranaut बाड़मेर-जैसलमेर में हो रहे त्रिकोणीय संघर्ष वाली सीट के साथ ही पाली और जोधपुर में भी मैराथन प्रचार करने वाली है। कंगना रनौत ने निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार 23 अप्रैल को राजस्थान आएंगी। कंगना रनौत पहले पाली से भाजपा प्रत्याशी पीपी चौधरी के समर्थन में रोड शो करेंगी। दरअसल मिली जानकारी के अनुसार कंगना रनौत मंगलवार को जोधपुर एयरपोर्ट पर पहुंचेगी। यहां से वह सड़क मार्ग से पाली लोकसभा क्षेत्र जाएंगी। पाली लोकसभा क्षेत्र में भी कंगना रनौत के रोड शो को लेकर काफी उत्साह है। रोड शो को लेकर भाजपा कार्यकर्ता तैयारियों में जुटे हैं। पाली में रोड शो पूरा होने के बाद 23 अप्रैल को ही कंगना रनौत देर शाम सड़क मार्ग से जोधपुर जाएंगी, जहां केंद्रीय जल मंत्री और भाजपा के प्रत्याशी गजेंद्र सिंह शेखावत के समर्थन में शाम साढ़े सात बजे भव्य रोड शो करेंगी। इसके बाद कंगना रनौत 24 अप्रैल को बाड़मेर जाएंगी। जानकारी के अनुसार कंगना रनौत बुधवार को साढ़े बारह बजे बाड़मेर एयरपोर्ट पहुंचेंगी। वहां पहुंचने के बाद भाजपा प्रत्याशी कैलाश चौधरी के समर्थन में रोड शो करेंगी और कैलाश चौधरी के लिए अपील भी करेगी। गौरतलब है कि राजस्थान में बाड़मेर-जैसलमेर हॉट सीट है। इस सीट पर भाजपा, congress और निर्दलीय के बीच कड़ा मुकाबला है। यहां से निर्दलीय प्रत्याशी के रूप से रविंद्र सिंह भाटी और congress की तरफ से उम्मेदराम बेनीवाल चुनावी मैदान में है। ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिए the Nagari media.